बच्चों, आइए अब देखते हैं आपके पाठ्य पुस्तक में संकलित निबंध शिरीष के फूल। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि जहाँ बैठकर यह लेख लिख रहा हूँ, उसके आगे पीछे दाएँ बाएँ शिरीष के अनेक पेड़ हैं। जेठ की जलती धूप में जबकि धरित्री निर्धूम अग्निकुंड बनी हुई थी। निर्धूम निर्धूम माने धुआँ रहित, अग्निकुंड जैसे हवन कुंड होता है, अग्नि प्रज्वलित होती है, लेकिन हवन में धुआँ होता है, लेकिन इस जेठ की जलती धूप में जो अग्नि प्रज्वलित है उसमें धुआँ नहीं है। शिरीष नीचे से ऊपर तक फूलों से लद गया था। कम फूल इस प्रकार की गर्मी में फूल सकने की हिम्मत करते हैं। बहुत ऐसे फूल हैं जो गर्मी में खिलते ही नहीं हैं, लेकिन शिरीष गर्मी में खिलता है। कर्णिकार, कर्णिकार मतलब कनेर, आप लोग उसको कनेर कहते हैं। और एक होता है आरग्वध यानी अमलतास की बात मैं भूल नहीं रहा हूं, ये आचार्य श्री कहते हैं। वे भी आसपास बहुत हैं, जहां शिरीष के पेड़ हैं उन्हीं के आसपास जो है कर्णिकार है यानी कनेर और अमलतास, आसपास बहुत सारे पौधे दिखाई दे रहे हैं। शिरीष के साथ आरग्वध की तुलना नहीं की जा सकती, क्योंकि अमलतास और शिरीष की तुलना नहीं कर सकते, इस प्रकार से आचार्य श्री का मानना है। आगे वो तर्क देते हैं, वह पंद्रह बीस दिन के लिए फूलता है। कौन? आरग्वध, अमलतास। बसंत ऋतु के पलाश की भांति। ये पलाश है बच्चों, ढाक, किंसुक, छिवला, टेसू, कई नाम है उसके। तो बसंत ऋतु के पलाश की भांति वो खिलता है और इसके बाद वो समाप्त हो जाता है। संत कबीर को इस तरह पंद्रह दिन के लिए लहक उठना पसंद नहीं था। संत कबीर ये पंद्रह दिन वाले फूलों को पसंद नहीं करते थे। वह भी क्या कि दस दिन फूले और फिर खंखड़ के खंखड़, ठूंठ के ठूंठ, दिन दस फूला फूल के और खंखड़ भया पलाश। ये संत कबीर की पंक्तियां हैं, पलाश के बारे में उन्होंने लिखा है। ऐसे दुमदारों से तो लडूरे ही भले, उबड़ खाबड़ ही भरे भले।
फूल है शिरीष। आचार्य श्री बड़े गर्व से कहते हैं कि फूल है शिरीष। बसंत के आगमन के साथ लहक उठता है, बसंत में उसका आना होता है और आषाढ़ तक जो निश्चित रूप से बना रहता है। अकेला फूल है ये प्रकृति के साथ। मन रम गया तो भरे भादों में भी निर्घात फूलता रहता है। निर्घात माने बिना आघात के, बिना रुकावट के। जब उमस से प्राण उबलता रहता है और लू से हृदय सूखता रहता है, एकमात्र शिरीष कालजयी अवधूत की भांति जीवन को अजेयता का मंत्र प्रचार करता रहता है। कालजयी मतलब समय को पराजित करने वाला, काल को जिसने जीत लिया हो। और अवधूत जो है ये वाम मार्गी जो तंत्र साधक होते हैं उन्हें अवधूत कहा जाता है। तो ये एक साधक की भांति जिसने समय को भी पराजित कर दिया है, वह कालजयी की तरह जीवन को एक संदेश देता है कि मेरी तरह से कितनी भी गर्मी आए, कितनी भी वर्षा हो, कितनी भी ठंडी आए, कितने भी संकट आए, पर आप जीवन में कभी निराश न हो, सदा कालजयी बने रहो, प्रसन्न बने रहो, शहर से अपने कर्मों का संपादन करते रहो। यद्यप कवियों की बात हर फूल पत्ते को देखकर मुग्ध होने लायक हृदय विधाता ने नहीं दिया है, पर ये हजारी प्रसाद जी अपने लिए कह रहे हैं, परंतु नितांत ठूंठ भी नहीं हूं, कहीं न कहीं वह कवियों की सहृदयता जो है मेरे भीतर है। शिरीष के पुष्प मेरे मानस में थोड़ा हिल्लोल जरूर पैदा करते हैं। शिरीष के वृक्ष बड़े और छायादार होते हैं। पुराने भारत का रईस जिन मंगल जनक वृक्षों को अपनी वृक्ष वाटिका की चहार दीवारी के पास लगाया करता था, उनमें एक शिरीष भी है। ये इसका उल्लेख जो है बृहद संहिता में हुआ है, ये पचपन तेरह में। और अशोक आप समझा सब जानते हैं, अशोक वाटिका में माँ जानकी नीचे बैठी थी। अशोक के बारे में कहा गया है कि अशोक शोक नाशन, अशोक जो है संकटों का नाश करता है। अरिष्ट, अरिष्ट माने रीठा, और पुन्नाग एक सदाबहार वृक्ष है ये, उसे पुन्नाग ही कहते हैं। और शिरीष के छायादार और घन मसृण माने घने और चिकने हरीतिमा से परिवेष्टित हरे भरे वृक्ष वाटिका जरूर बड़ी मनोहर दिखती होगी, बहुत सुंदर दिखती है, बड़ी मनोहर दिखती है। क्या क्या? अशोक, अरिष्ट यानी रीठा, पुन्नाग या ये एक सदाबहार वृक्ष है, और शिरीष के छायादार वृक्ष, ये जो हैं निश्चित रूप से वृक्ष वाटिका को सौंदर्यमय बना देते हैं, बहुत सुंदर बना देते हैं और इन्हें शुभ वृक्ष भी माना गया है। महर्षि वात्स्यायन ने अपने काम सूत्र में बताया है, ये काम सूत्र उनका एक ग्रंथ है, कि वाटिका के सघन छायादार वृक्षों की छाया में ही झूला माने प्रेखर दोला लगाया जाना चाहिए। दोला माने झूला। यद्यप पुराने कवि बकुल के पेड़ में, बकुल यानी मौल सिरी, ऐसी दोलाओं को यानी झूला को लगाकर देखना चाहते थे, पर शिरीष भी क्या बुरा है, शिरीष को उन्होंने प्रयुक्त नहीं किया। डाल इसकी अपेक्षाकृत कमजोर जरूर होती है, पर उसमें झूले वालियों का वजन भी तो बहुत ज़्यादा नहीं होता। वो जो मैंने कहा था इनकी भाषा में चुटीलापन रहता है, कहीं कहीं व्यंग्यात्मक हास्य का पुट रहता है, तो झूले वालियों का वजन भी तो बहुत ज़्यादा नहीं होता। कवियों की यही तो बुरी आदत है कि वजन का एकदम ख्याल नहीं करते। मैं तुंदिल नरपतियों की बात नहीं कर रहा हूँ, तो तुंदिल मोटे पेट वाले, वे चाहें तो लोहे का पेड़ बनवा लें जो मोटे पेट वाले हैं, और वहां अपना झूला डलवा लें। वास्तव में शिरीष का फूल जो है संस्कृत साहित्य में बहुत कोमल माना गया है। आचार्य श्री कहते हैं कि मेरा अनुमान है कि महाकवि कालिदास ने यह बात शुरू शुरू में प्रचार की होगी। इनका इस पुष्प पर कुछ पक्षपात था, मेरा भी है, लेखक का। कहा गए हैं शिरीष के पुष्प केवल भौरों के पदों का कोमल दबाव सहन कर सकते हैं, पक्षियों का बिल्कुल नहीं। इतने मुलायम होते हैं, इतने कोमल होते हैं कि अगर वहां पर भौरे पहुंच जाएं और उनका पद प्रहार हो जाए, उनका चरण लग जाए तो और उनका वजन हो तो उसको सह लेंगे, लेकिन पक्षियों का तो बिल्कुल सह नहीं सकते, इतने मुलायम और कोमल होते हैं। पदम सहेत भ्रमरस्य पेलवम शिरीष पुष्पम न पुनः पततृणाम। अब मैं इतने बड़े कवि की बात का विरोध कैसे करूं? हजारी प्रसाद जी कहते हैं सिर्फ विरोध करने की हिम्मत न होती तो भी कुछ कम बुरा नहीं था, यहाँ तो इच्छा भी नहीं है। खैर मैं दूसरी बात कह रहा था, शिरीष के फूलों की कोमलता देखकर परवर्ती कवियों ने, पहले वाले कवियों ने समझा कि इसका सब कुछ कोमल है। यह भूल है।
इसके फल इतने मजबूत होते हैं कि नए फूलों के निकल आने पर भी स्थान नहीं छोड़ते। जब तक नए फल पत्ते मिलकर धकिया कर धक्का देकर उन्हें बाहर नहीं कर देते, तब तक वे डटे रहते हैं। बसंत के आगमन के समय जब सारी वनस्थली पुष्प पत्र से मरमरित होती रहती है, जब समूचा वन, समूचा जंगल, समूची वाटिका में पुष्प फैल जाते हैं, पुष्प खिल उठते हैं, तब शिरीष के पुराने फल बुरी तरह खड़खड़ाते रहते हैं, पक जाते हैं, हवा चलती है तो खड़खड़ाते हैं। मुझे उनको देखकर उन नेताओं की बात आती है। देखिए यहाँ पर भी व्यंग, जो किसी प्रकार जमाने का रुख नहीं पहचानते और जब तक नई पौध के लोग उन्हें धक्का मार कर निकाल नहीं देते तब तक जमे रहते हैं, जैसे शिरीष के फल। ये नेताओं के लिए एक व्यंग किया है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कि जब नए नेता आकर के उन्हें धक्का दे के बाहर कर देते हैं, तब वो अपनी सीट छोड़ते हैं, तब वे हटते हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं, मैं सोचता हूं कि पुराने की यह अधिकार लिप्सा, अधिकार की लालसा, इच्छा क्यों नहीं समय रहते समाप्त हो जाती, क्यों ये सावधान नहीं हो जाते? जरा और मृत्यु, जरा माने बुढ़ापा, बुढ़ापा और मौत, ये दोनों ही जगत के अति परिचित और अति प्रमाणिक सत्य है। ये शाश्वत सत्य है। हर व्यक्ति को बुढ़ापा आएगा और हर व्यक्ति की मृत्यु होगी, इसे नकारा नहीं जा सकता। गोस्वामी तुलसीदास जी ने अफसोस के साथ इनकी सच्चाई पर मुहर लगाई थी कि धरा को प्रमाण यही, तुलसी जो फरा सो झरा, जो बरा सो बुताना। गोस्वामी जी ने लिखा है कि इस धरा का, इस धरती का यही प्रमाण है कि जो फरा माने जो पुष्पित हुआ, पल्लवित हुआ, पुष्पित हुआ, फल आए, वो झड़ते भी हैं। और जो प्रज्वलित होता है, जलता है, बढ़ता है, बड़ा सो बुताना, वह समाप्त भी होता है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं, मैं शिरीष के फूलों को देखकर कहता हूं कि क्यों नहीं फलते ही समझ लेते बाबा झड़ना निश्चित है। एक संदेश भी इसमें जा रहा है पूरे समाज को कि जन्म लेते ही यह समझ जाना चाहिए व्यक्ति को कि हमें एक दिन यहाँ से जाना है, पर सुनता कौन है? महाकाल देवता सपा सब कोड़े चला रहे हैं, कोड़ा चलाना फटाफट सपा सब।
जीर्ण और दुर्बल झड़ रहे हैं। जिनमें प्राणकण थोड़ा भी ऊर्ध्वमुखी है, वे टिक जाते हैं। दुरंत, जिनका विनाश होना मुश्किल है, प्राण धारा सर्वव्यापक कालाग्नि का संघर्ष निरंतर चल रहा है। मूर्ख समझते हैं, जहाँ बने हैं वहीं देर तक बने रहें तो काल देवता की आँख बचा जाएँगे। ऐसा जबकि होता नहीं है। काल की आँखों से कोई बच नहीं सकता। वे बड़े भोले हैं, वे हिलते डुलते रहें, स्थान बदलते रहें, आगे की ओर मुंह किए रहें तो कोड़े की मार से बच भी सकते हैं और जमे कि मरे। जो रुक गए वे मर गए। इसलिए हमेशा हमारे यहाँ सूक्त है कि चरे वेती चरे वेती प्रचलामह निरंतरम। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी फिर से शिरीष को अवधूत के रूप में व्याख्यायित करते हुए कहते हैं कि एक बार मुझे मालूम होता है कि यह शिरीष एक अद्भुत अवधूत है, अद्भुत संन्यासी है, यह अद्भुत तांत्रिक है, दुख हो या सुख पर वह हार नहीं मानता। वो संपत्तौ च विपत्तौ च महताम एक रूपता, संकट में सुख में वह एक रूप बना रहता है, जैसे भगवान वेदव्यास में गीता में कहा है। न ऊधव को लेना न माधव का देना, किसी से कोई मतलब नहीं। जब धरती और आसमान जलते रहते हैं तब भी ये हजरत, ये महाशय न जाने कहाँ से अपना रस खींचते हैं। मौज में आठों याम मस्त रहते हैं, रात दिन यह प्रसन्न ही रहते हैं। एक वनस्पति शास्त्री ने मुझे बताया कि वो श्रेणी का पेड़ है जो वायुमंडल से अपना रस खींचता है। ऐसे बहुत सारे पौधे हैं, जैसे एक पीला पीली पीली लता वाला पौधा आपने देखा होगा जो दूसरे पौधों का रस खींच करके जीवित रहती है। ऐसे पौधों को परजीवी कहा जाता है। तो वायुमंडल से रस खींचता होगा, जरूर खींचता होगा, नहीं तो भयंकर लू के समय इतने कोमल तंतुजाल और ऐसे सुकुमार केसर को कैसे उगा सकता था। ये केसर को भी उगाते हैं। अवधूतों के मुंह से ही संसार की सबसे सरस रचनाएं निकली हैं। अवधूत वीतराग, जो वीतराग नहीं है, जो अवधूत नहीं है, अनासक्त नहीं है, रचनाएं उसके मुख श्री से निःसृत नहीं होंगी। कबीर बहुत कुछ इस शिरीष के समान ही थे संत कबीर के बारे में। मस्त, बेपरवाह, पर सरस और मादक। कबीर एक फक्कड़ था।
वो तो सीधे बोलता है, साधो देखो जग बौराना, साच कहे तो मारन धावे और झूठे जग पतियाना। वह मस्त मौला जो है बहुत सटीक बात कहता था। सरस, नीरस, मादक पर था वो मस्त और बेपरवाह। महाकवि कालिदास भी जरूर अनासक्त योगी रहे होंगे। निर्लिप्त, अनासक्त यानी निर्लिप्त, जो आसक्त न हो संसार से, निर्लिप्त शुद्ध, तो महाकवि कालिदास भी निर्लिप्त योगी रहे होंगे। शिरीष के फूल फक्कड़ाना मस्ती से ही उपज सकते हैं। जो फक्कड़ होगा उसी के दिमाग में यह शिरीष के फूल आ सकते हैं। महाकवि कालिदास ने मेघदूत काव्य उसी प्रकार से अनासक्त, अनाविल, उन, उन्मुक्त हृदय से उमड़ा है, ऐसा आचार्य श्री मानते हैं। जो कवि अनासक्त नहीं रह सका, जो फक्कड़ नहीं बन सका, जो किए कराए का लेखा जोखा मिलाने में उलझ गया, वह भी क्या कवि है? ऐसे कवि नहीं होते। और वास्तव में बच्चों, कवि जो होते हैं वे परमात्मा का उन्हें वरदान मिला होता है, तब उनमें वो फक्कड़पन, वो मस्ती आती है। कहते हैं कर्णाट राज, कर्णाट राज यानी कर्नाटक की प्रिया विज्जिका देवी ने गर्वपूर्वक कहा था कि एक कवि ब्रह्मा थे, उन्होंने केवल तीन कवियों को स्वीकारा है। एक कवि ब्रह्मा थे, दूसरे महर्षि वाल्मीकि और तीसरे भगवान वेदव्यास। तो ब्रह्मा के श्रीमुख से वेद निकले और महर्षि वाल्मीकि से रामायण निकली और वेदव्यास ने श्रीमद् भागवत महापुराण और महाभारत और अनेक पुराणों की सर्जना की। एक ने वेदों को दिया, दूसरे ने रामायण को दिया और तीसरे ने महाभारत को दिया। इनके अतिरिक्त अगर कोई कवि होने का दावा करता है तो मैं उसे नहीं मानती। कर्नाटक की प्यारी रानी ये भी कहती हैं कि मैं उनके सिर पर अपना बायां चरण रखती हूँ। तेषां मूर्धनि ददामि वाम चरणम कर्णाट राजप्रिया। मैं जानता हूँ कि इस उपालंभ से दुनिया का कोई कवि हारा नहीं है, पर इसका मतलब यह नहीं कि कोई लजाया नहीं तो उसे डांटा भी न जाए। पर मैं कहता हूं कवि बनना है तो मेरे दोस्त फक्कड़ बनो।
कबीर की तरह, निराला की तरह शिरीष की मस्ती को देखो। लेकिन अनुभव ने मुझे बताया है कि कोई किसी की सुनता नहीं, मरने दो। ये आचार्य श्री का व्यंग्य है। महाकवि कालिदास वज़न ठीक रख सकते थे, क्योंकि वे अनासक्त योगी की स्थिर प्रज्ञता स्थिर प्रज्ञता कहते हैं बच्चों, अविचल बुद्धि को, जो निरंतर जिसमें स्थायित्व बना रहता है। विदग्ध प्रेमी अच्छी तरह से तपा हुआ, विदग्ध माने अच्छी तरह से तपा हुआ, दग्ध माने जलना, अभी उपसर्ग है विशेष रूप से जला हुआ। प्रेमी का जो हृदय पा चुका है वही कवि हो सकता है। अरे कवि होने से होता क्या है? मैं भी छंद बना लेता हूँ, तुक जोड़ लेता हूँ, और कालिदास भी छंद बना लेते थे, दुख भी जोड़ सकते होंगे, इसीलिए हम दोनों एक श्रेणी के नहीं हो जाते। पुराने समय ने किसी ऐसे ही दावेदार को फटकारते हुए कहा था कि वयमपि कवयः कवयः कवयस्ते कालिदासाद्या। मैं तो मुग्ध और विस्मय विमूढ़ होकर कालिदास के एक एक श्लोक को देखकर हैरान हो जाता हूं। अब इस शिरीष के फूल का ही उदाहरण लीजिए। शकुंतला, महाकवि कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम नाम का एक नाटक लिखा है, जिसकी नायिका है शकुंतला। शकुंतला बहुत सुंदर थी। सुंदर क्या होने से कोई हो जाता है, देखना चाहिए कितने सुंदर हृदय से वह सौंदर्य डुबकी लगाकर निकला है, माने सौंदर्य में कितना डूबा है। कालिदास शकुंतला के सौंदर्य को देखकर निश्चित रूप से डूबे होंगे। शकुंतला कालिदास के हृदय से निकली थी। विधाता की ओर से कोई कार्पण्य नहीं था। कार्पण्य माने बच्चों कंजूसी। विधाता ने उसे गढ़ने में, बनाने में कोई कंजूसी नहीं बरती थी। कवि की ओर से भी नहीं, कवि ने भी कहीं कंजूसी नहीं दिखाई उसका वर्णन करने में। राजा दुष्यंत भी अच्छे भले प्रेमी थे। राजा दुष्यंत शकुंतला से प्यार करते थे। उन्होंने शकुंतला का एक चित्र बनाया था, लेकिन रह रह कर मन खींच उठता था, कहीं न कहीं कुछ छूट गया है। यह खिन्नता उनके दिमाग में बनी रही। बड़ी देर के बाद समझ में आया कि शकुंतला के कानों में वे कर्ण फूल की तरह शिरीष पुष्प को देना भूल गए।
जिसके केसर गंडस्थल तक लटके हुए थे, गंडस्थल गाल तक, और रह गया है शरद चंद्र किरणों के समान कोमल और शुभ्र मृणाल, माने कमल नाल का हार, जो हृदय में पहना जाता है, गले में पहना जाता है। कालिदास सौंदर्य के बाह्य आवरण को भेद कर उसके भीतर तक पहुँच सकते थे, क्योंकि वे बहुत ही संवेदनशील थे, बहुत ही पारखी थे, बहुत ही अनुभवी थे। दुख हो कि सुख, वे अपना भावरस उस अनासक्त कृपी बल की भांति, एक कृपी बल जो है बच्चों किसान को कहा जाता है, कृपी बल की भांति खींच लेते थे जो निर्दलित इक्षुदंड से रस निकाल लेता है किसान। ये इक्षुदंड क्या है? गन्ना, गन्ने का दंड, इक्षु माने गन्ना। कालिदास महान थे, वे अनासक्त रह सके थे, निर्लिप्त भाव से जी रहे थे। कुछ इसी श्रेणी के अनासक्त आधुनिक हिंदी कवि महाकवि सुमित्रानंदन पंत हैं। कई बार रविन्द्रनाथ में भी यह खूबी थी, यह अनासक्ति थी। एक जगह उन्होंने लिखा है, राज्योद्यान का सिंह द्वार कितना ही अभ्रभेदी क्यों न हो, अभ्रभेदी माने आसमान को भेदने वाला, उसकी शिल्पकला कितनी ही सुंदर क्यों न हो, कितना खूबसूरत वो बनाया गया हो, वह यह नहीं कहता कि हम में आकर ही सारा रास्ता समाप्त हो गया और बहुत सारे शिल्प बने होंगे। असल गंतव्य स्थान उसे अतिक्रम करने के बाद ही है, यही बताना उसका कर्तव्य है। फूल हो या पेड़, वह अपने आप में समाप्त नहीं होता, कभी खत्म नहीं होते। वह किसी अन्य वस्तु को दिखाने के लिए उठी हुई अंगुली है, वह इशारा है। शिरीष तक सचमुच पक्के अवधूत की भांति मेरे मन में ऐसी तरंगें जगा देता है। शिरीष सचमुच बार बार शिरीष को आचार्य हजारी प्रसाद जी द्विवेदी अवधूत की संज्ञा दे रहे हैं। अवधूत एक ऐसा संन्यासी, एक इस तरह का तांत्रिक होता है जो निर्लिप्त भाव से जीवन जीता है। तो यह शिरीष अवधूत की तरह मुझमें ऐसी तरंगें जगा देता है जो ऊपर की ओर उठती रहती है। इस चिलकती धूप में इतना सरस वह कैसे बना रहता है? क्या यह वायु परिवर्तन, धूप, वर्षा, आंधी, लू अपने आप में सत्य नहीं है? मतलब इसका प्रभाव इनके ऊपर नहीं पड़ता।
ये संप्रति की के विभिन्न संत्रासों के संदर्भ में लेखक कह रहा है, मार काट, लू अग्निदाह, लूट पाट, खून खच्चर, ये जो बवंडर बह रहा है, ये जो तूफान चल रहा है, उसके भीतर भी क्या इंसान रह सकता है? एक संदेश है, लेकिन शिरीष रह सका है। इसीलिए कहते हैं कि शिरीष की तरह निर्लिप्त भाव से जीवन यापन करो। अपने देश का एक बूढ़ा रह सका था, क्यों? मेरा मन पूछता है, ऐसा क्यों संभव हुआ? क्योंकि वो शिरीष भी अवधूत है, संन्यासी है, तांत्रिक है, योगी है, अनासक्त है, निर्लिप्त है। शिरीष वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल और इतना कठोर है। एक संत हुआ था जिसे हम लोग महात्मा गांधी के नाम से जानते हैं। महात्मा गांधी भी वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल और इतना कठोर हो सका था। मैं जब जब शिरीष की ओर देखता हूँ तब तक एक हूक उठती है, एक पीड़ा उठती है, हाय वह अवधूत आज कहाँ है, वह गांधी आज कहाँ है, वह गांधी का चिंतन आज कहाँ है। बच्चों, शिरीष के फूल जो निबंध है, ललित निबंध है, इनकी लालित्यपूर्ण भाषा के संदर्भ में आपको बता ही चुका हूँ और इस निबंध को भी आपने पढ़ा। बहुत ही सरस और बहुत ही प्रवाहमय निबंध है ये, आपकी समझ में आ गया है। अब आइए हम कुछ प्रश्नों को देखें। बार बार जो लेखक शिरीष के पुष्प को कालजयी अवधूत कह रहा है, तो क्यों लेखक जो है शिरीष को कालजयी अवधूत संन्यासी की तरह क्यों मानता है, क्यों माना है? बच्चों, लेखक को शिरीष में कालजयी अवधूत संन्यासी की तरह समानता दिखाई देती है। एक कालजयी संन्यासी काल, विषय वासनाओं, क्रोध, मोह इत्यादि से स्वयं को अलग कर लेते हैं। ऐसे ही शिरीष को लेखक ने माना है। उस पर काल का प्रभाव दृष्टिगोचर नहीं होता। प्रचंड गर्मी में भी वह फलता फूलता है। प्रचंड गर्मी में फलने वाला पेड़ बहुत कम देखने को मिलता है। वह जला देने वाली गर्मी और परेशान करने वाली उमस में भी अविचल खड़ा रहता है। उसी समय में अपने फूलों की सुगंध से लोगों को आगे बढ़ाने की प्रेरणा देता है। वह प्रेरक के रूप में है। वह हमें कालजयी अवधूत संन्यासी के समान मुसीबत से कभी हारने के लिए प्रेरित नहीं करता। वो कहता है, आप चलते रहो, चलते रहो और विजय को प्राप्त करो।
एक प्रश्न और बनता है कि हृदय की कोमलता को बचाने के लिए व्यवहार की कठोरता भी कभी-कभी जरूरी होती है। स्पष्ट करना है, इसे स्पष्ट करें। तो शिरीष के विषय में लेखक मनुष्य को एक सीख देता है। यह बहुत ही संदेश परक ललित निबंध है। लेखक के अनुसार जिस प्रकार शिरीष को कोमल मानकर कभी उसे पूरा ही कोमल मान लेते हैं तो यह उन, उसके साथ अन्याय है। इसके फल उतने ही कठोर और सख्त होते हैं। लेखक कहता है, हमें इनसे सीख लेनी चाहिए कि अपने हृदय की कोमलता को बचाने के लिए व्यवहार की कठोरता कभी-कभी जरूरी हो जाती है। यदि हम अपना व्यवहार कभी कठोर कर लेते हैं तो लोगों से ठगे जाने का खतरा कम होता है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने शिरीष के माध्यम से कोलाहल व संघर्ष से भरी जीवन स्थितियों में अविचल कर जिजीविषु बने रहने की सीख दी है। स्पष्ट करिए। शिरीष ऐसे समय में फलता फूलता है जब प्रचंड रूप से गर्मी पड़ रही होती है। मनुष्य का जीवन संघर्षों तथा कष्टों से भरा हुआ है। यहाँ पर लेखक ने गर्मी की प्रचंडता को जीवन के संघर्ष से जोड़ा है। शिरीष का वृक्ष इतनी प्रचंडता को बड़े आराम से झेलता ही नहीं है, बल्कि अपने कोमल फूलों को खिलाकर यह सिद्ध कर देता है कि विकट परिस्थितियों में भी मनुष्य जीने की इच्छा को बनाए रखकर उससे पार पा सकता है। यह निर्भर करता है मनुष्य की जिजीविषा पर, जीवन की इच्छा शक्ति पर और अपने अस्तित्व के लिए किए जाने वाले संघर्ष पर। अगर मनुष्य लड़ना ही छोड़ दे और विकट परिस्थितियों से घबरा जाए तो वह जी नहीं सकता, वह तो टूट कर रह जाएगा। ठीक ऐसे समय में शिरीष का पेड़ हमें प्रेरणा देता है कि कोलाहल व संघर्ष से भरे जीवन स्थितियों में भी अविचल रहकर अपनी जिजीविषा को बनाए रखा जा सकता है। बस जरूरी है हिम्मत की और एक प्रयास की कोशिश की। एक बात और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अंत में कही है कि हाय, वह अवधूत आज कहाँ है। ऐसा कहकर लेखक ने आत्मबल पर देह बल के वर्चस्व की वर्तमान सभ्यता के संकट की ओर संकेत किया है। कैसे?
प्राचीन भारत में सदैव से ही आत्मबल पर ध्यान रखने के लिए कहा गया है। हमारा मानना है कि जिस मनुष्य की आत्मा प्रबल है, वह इस संसार के हर कष्ट से परे है। वे संतोषी हैं और जीवन में हर प्रकार की सुख सुविधाएँ और कष्ट उन उसके लिए निराधार है। आत्मबल के माध्यम से वह इंद्रियों से लेकर मन तक को अपने वश में कर लेता है। इस तरह वह महात्मा हो जाता है। यहाँ पर अवधूत ही ऐसे व्यक्ति के लिए कहा गया है जिसने विषय वासनाओं पर विजय प्राप्त कर ली है। आज के समय में ऐसे लोग देखने को कम मिलते हैं, मिलते ही नहीं। आज हर किसी के अंदर देह बल का वर्चस्व छाया हुआ है। सब शारीरिक बल को लोग अधिक महत्व देते हैं और इसका प्रयोग भी कर रहे हैं। यह हमारी सभ्यता के पतन का मार्ग है, क्योंकि कोई सभ्यता देह बल से फली फूली नहीं है। उसके फले फूले होने का कारण है आत्मबल। देह बल में शक्ति का प्रदर्शन होता है। देह बल में लोग शक्ति का प्रदर्शन करते हैं, अपने विरोधी को परास्त कर उसे गुलाम बनाना चाहते हैं। लेकिन आत्मबल में हम अपने शत्रु यानी मोह, काम, क्रोध, वासना, अहंकार इत्यादि पर विजय प्राप्त करते हैं और शांति का प्रसार करते हैं। यह समाज को देता ही है, लेता नहीं है, पर आज ऐसी स्थिति दिखाई नहीं देती। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कवि साहित्यकार के लिए अनासक्त योगी की स्थिर प्रज्ञता और विदग्ध प्रेमी का हृदय एक साथ आवश्यक माना है। ऐसा विचार प्रस्तुत कर लेखक ने साहित्य कर्म के लिए बहुत ऊंचा मानदंड निर्धारित किया है। कैसे? प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। लेखक ने कवि के लिए जो मानदंड निर्धारित किया है वह सही मायने में बहुत ऊंचा है। सही मायने में यही विशेषताएं एक व्यक्ति को कवि या साहित्यकार बनाती हैं। उसकी रचना, उसके हृदय में उमड़ने वाली भावनाओं और मन में उठने वाले विचारों का आईना है, दर्पण है। ये भावनाएं तथा विचार समाज के विकास और प्रगति के लिए अति आवश्यक होते हैं। एक कवि एक योगी के समान वस्तुओं तथा भोग विलास के प्रति आसक्त होगा तो वह योगी नहीं कहलाएगा, वह भोगी कहलाएगा। और भोगी जो होते हैं वे समाज को देते नहीं हैं, अपित लेते हैं। एक योगी विषय वस्तुओं के प्रति अनासक्त होता है, आसक्त नहीं होता। उसकी बुद्धि चंचल नहीं होती, स्थिर होती है। अतः वह गंभीरता से किसी विषय पर सोच सकता है, चिंतन कर सकता है। इसके अतिरिक्त कवि में एक प्रेमी के समान विरह में तड़पता हुआ हृदय भी होना चाहिए। एक तड़पता हृदय किसी अन्य हृदय की तकलीफ़ को सरलता से समझ सकता है। यही तड़प उसे शुद्ध सोना बनाती है। इन गुणों से वह महान कवि या साहित्यकार बनकर समाज को उचित दिशा प्रदान कर सकता है। ऐसे मापदंड हैं जो अनुकरणीय हैं। बच्चों, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने सीरीज़ के माध्यम से कोलाहल व संघर्ष से भरी जीवन स्थितियों में अविचल रहकर अपनी जिजीविषु बने रहने की सीख दी है। जिस प्रकार शिरीष का वृक्ष चहुओर फैली लू, अग्नि धूप प्रचंड, गर्मी के बावजूद सरस और फलों फूलों से आच्छादित हरा भरा रहता है, उसी प्रकार जीवन में आने वाले सुख दुख, कष्ट, मार काट, लूटपाट, खून खच्चर के माहौल में भी अपना हौसला न खोते हुए विपरीत परिस्थितियों में भी शांत और स्थिर रहकर जीवन जीना चाहिए। यही इस निबंध का प्रतिपाद्य है, उद्देश्य है।